हेलो दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ चीज पॉकेट, जो बच्चों के सासाथ बड़ों को भी बहुत पसंद आती हैं तो देखते हैं इसे बनाने के लिए हमें कौन-कौन से इंग्रीडियन्ट चाहिए होंगे, एक कप मैदा, एक गाजर, एक प्याज, ग्रेटेट चीज, एक कैपसिकम, एक टमाटर, नमक, ओईल, पीजा सॉस, गार्लिक सबसे पहले हम दो तयार कर लेंगे, उसके लिए एक बाउल में मैदा ले लेंगे, 1 पॉट टेबल स्पून नमक डालेंगे, 2 टेबल स्पून ओईल डालेंगे, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे हाथों से अच्छे से मिक्स कर ले ना है इस तरह से मुट्टी में बन करके देख लेंगे मैदा का टेक्स्चर कैसा है, यदि इस तरह से बन रहा है तो हमारा मैदा सही है और इससे प्रिस्पी पॉकेट बनेगी अब इससे हम एक सेमी सॉफ्ट डो तयार कर लेंगे थोड़ा थोड़ा पानी डालना है डो हमारा रेडी हो चुका है अब हम स्ट्रफिंग की तयारी कर लेंगे तू तेबल स्पून ओल लेलेंगे उसमे लासुन डाल देंगे क्याज डाल देंगे सॉफ्ट होने तब क्याज को अच्छे से पका लेंगे क्याज अच्छे से सॉफ्ट हो चुके है अब हम गाजर मिला लेंगे सब्जियों को उमें ओवर कुट नहीं करना है अब हम इसमें सॉमेटर मिला देंगे क्याज सिकम डाल देंगे और इसे 10 से 15 से के लिए सोटे कर लेंगे 10 से के लिए मैंने सब्जियों को अच्छे से बूल दी आए अब हम इसमें पुनामग डालेंगे स्वादर मुशाए लाल मिर्च पाउडर डालेंगे 1 अब टेबल स्पून अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम इसमें पीजा सॉस में लालेंगे 2 अब इसमें पीजा सॉस में लालेंगे दो चम्नब्च से मिक्स कर लेंगे अब हम इसमें पीजा सॉस में लालेंगे तीज को मेल्ट होने तब अच्छे से मिक्स कर लेंगे स्टफिंग हमारी रेडी है अब इसे ठंडा कर लेंगे डो को हम टू पार्ट में डिवाइड कर लेंगे सच्छे से एक बड़ी रोटी का शेप दे देंगे अब हम इसे कट कर लेंगे रिमूव कर देंगे फोर पार्ट में डिवाइड कर देंगे एक्सेस पार्ट को रिमूव कर देंगे इस पर हम स्टाफिंग राखेंगे चारो तरफ पानी लगा देंगे ताकि फ्राइ करते समय स्टाफिंग बाहर ना निकले इस पर दूसरा पार्ट रख देंगे अच्छे से सील कर देंगे फॉक की हेल्प से हम इससे सील कर देंगे एक्सेस पाट को निकाल देंगे हमारी पॉकेट रेडी है अब इस तरह से हम और पॉकेट तयार कर लेंगे चीज पॉकेट हमारी रेडी है अब इसे फ्राइ कर लेंगे और अच्छे से गरम हो चुका है अब हम इसमे फ्राइ कर लेंगे पॉकेट सारी एक समय पर एक ही पॉकेट को फ्राइ करना है वरना सारे पॉकेट तूट भी सकते हैं दोनों तरफ से अच्छे से गोर्डन ब्राउन होने तक सेट लेंगे निकाल लेंगे इस तरह से हम सारे चीज पॉकेट को फ्राइ कर लेंगे रेडिये चीज पॉकेट जोने ब्राइ झाल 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 मल झाल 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 ork